इस दुनिया में कैसे कैसे लोग हैं जो चंद पैसों के लिए इतना ज़्यादा गिर गए हैं। आप लोगों ने स्नैपी गर्ल सपना चौधरी का वीडियो देख लिया होगा। मैंने भी देखा और मुझे सही में वो चैनल मुझे भी दिखा था। एक चैनल के बारे में बात करिए, वैसे देखो, बिल्कुल सही बोला सपना ने कि मेरी खुशी से भी लोगों को प्रॉब्लम है, अगर मैं हंसती खुशी आ गई तो भी लोगों को कुछ दिक्कत हो जाती है, ये हंस कैसे सकती है, ये खुश कैसे रह सकती है है ना? और अगर कल को मुझे कुछ हो जाता है है ना? मतलब कोई प्रॉब्लम हो जाती है या फिर कुछ भी हो जाता है तो ये लोग कहेंगे, हाय, कितनी बेचारी कैसे मर गई। मतलब लोगों को कुछ ना कुछ सपना को, है ना, अटैक करना ही है। कुछ चैनल्स हैं जो शायद आप लोगों ने भी नोटिस किए होंगे, जो बहुत पहले से जब राजवीर जी एक्सपायर हुए थे, उसके बाद से बहुत थंबनेल, बहुत गलत गलत थंबनेल का यूज़ कर रहे थे। हालाँकि सपना ने कुछ चैनल्स को स्ट्राइक भी दी। अब देखिए क्योंकि आज सपना, अभी रिसेंटली ही सपना और शिवी की लड़ाई हम देख रहे थे, राइट? वो जो अब देखिए सपना का तो विश्वास जब उसकी खुद की इतनी क्लोज फ्रेंड उसको <laughs> इस तरीके से एलिगेशंस लगा सकती है, उसकी फैमिली, उसके हस्बैंड उसको गाली दे रहे हैं, तो सपना को तो मेरे ख्याल से जो ये चैनल्स जो भी कर रहे हैं वो भी करते आ रहे हैं, बहुत पहले से करते आ रहे हैं। बीच में कुछ चैनल्स को स्ट्राइक दी थी जो गंदे गंदे थंबनेल कभी किसी को मार रहे हैं, कभी किसी को मार रहे हैं। So friends, welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप? आई होप आप मज़े में होंगे, बढ़िया होंगे। और फेस्टिवल्स चल रहे हैं, लेकिन कुछ लोग इस टाइम पे भी, है ना, अब देखिए जैसे कुछ लोगों ने दिवाली कल मनाई है, इनफैक्ट मैंने भी कल ही सेलिब्रेट करी थी अपनी फैमिली के साथ, लेकिन कुछ लोग आज भी दिवाली को सेलिब्रेट कर रहे हैं। लेकिन इसी दौरान कुछ लोग इतना ज़्यादा गिर गए हैं, सपना के नाम से फेमस होना चाहते हैं, डॉलर कमाना चाहते हैं। मुझे लगता है कि अगर आप इन सब चीज़ों को करके डॉलर कमा भी लोगे, कुछ भी थंबनेल डाल के किसी को मार रहे हो, कभी किसी को मार रहे हो, है ना, वो जो पैसा तुम कमा भी लोगे, क्या वो पैसे से तुम्हें संतुष्टि, शांति मिलेगी? मतलब क्या ही बोलूँ मैं, क्या ही बोलूँ। सपना जब वीडियोस में दिखा रही थी, अपनी प्रॉब्लम्स वगैरह बता रही थी, तब लोगों ने उस पर बहुत कुछ नेगेटिव कमेंट्स आने लगे, नहीं तुम तो बेचारी कार्ड खेलती हो, तुम सिंपैथी कार्ड खेलती हो, तुम ये करती हो, वो करती हो, तुम ये हो वो हो, है ना। तो सपना ने हर चीज़, अभी भी उसकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। अभी देखिए शिवी में भी उसने वीडियो एक भी नहीं बनाया, वो तो उसके भाई ने जब कॉल रिकॉर्डिंग्स डाली तब हमें एक्चुअल में चीज़ें पता चली। सपना अब कुछ भी चीज़ें नहीं ला रही है सोशल मीडिया पे, वो शांत है, अपने आराम से ज़िंदगी जीने की कोशिश कर रही है। लेकिन लोग लोग हैं कि बस सपना को जीने नहीं दे रहे हैं। तो अभी मैंने सपना का वीडियो देखा, उस पर मैं बात करूंगी, आप लोगों ने भी देखा होगा। और अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। इस हद तक लोग गिर जाएंगे कभी सोचा भी नहीं था, बच्चों तक को नहीं छोड़ रहे हैं। तो ये इन्होंने वीडियो डाला है कुछ टाइम पहले, और वाकई मतलब मैंने भी जब ये इस चैनल के कुछ वीडियोस देखे थे और मुझे लगता है कि सपना को तुरंत इमीडिएट एक एक्शन लेना चाहिए, स्ट्राइक्स वगैरह देनी चाहिए, क्योंकि एक नहीं, यहाँ पे पता नहीं कितने चैनल्स हैं जो सपना के <clears throat> फ़ोटोज़ यूज़ करके कुछ भी अजीब से थंबनेल्स लगा के कंटेंट बना रहे हैं, ठीक है? Content in the sense fake content गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, गलत चीज़ें बता रहे हैं, जबकि कुछ भी ऐसा सच नहीं है। मैं भी रिएक्शन वीडियोस बनाती हूँ, लेकिन मैं ट्रूली या फिर वीडियोस के आधार पर बनाती हूँ या फिर एक जो पब्लिक ओपिनियन कमेंट्स के माध्यम से जो लोग देते हैं, ठीक है? तब एक रिएक्शन बनता है। लेकिन जो लोग इस तरह से झूठी चीज़ें, झूठे थंबनेल्स, कभी अंशु जो इनकी ननद थी वो छत से गिर गई, कभी इनके ससुर जी के ऊपर माला डाल दो कि उनकी डेथ हो गई, कभी इतनी छोटी सी बच्ची इनकी खुद की, आपने देखा होगा पहले भी इस तरह के थंबनेल्स कुछ लोग डाल रहे थे, जब सपना को ही मार दिया, आप ये, ये नहीं सोचते लोग कि दो दो बच्चियां हैं उसकी, ठीक है, अगर उन बच्चियों को आज सपना के भरोसे ही तो हैं वो लोग, हाँ उनकी मम्मी को कुछ हो गया उनको कौन देखेगा आगे, लोग नहीं सोचते हैं। इनफैक्ट जो इनकी छोटी बच्ची है आरोही, उसको तक नहीं छोड़ा कि वो छत से गिर गई और उसको पता नहीं उसके उसके ऊपर भी माला। अरे मतलब क्या पागल लोगों क्या साइको लोगों क्या जरा सा भी तुम्हें अकल नहीं है, तुम तुम्हारे घर में या फिर आ, कोई देखने को नहीं है, कोई बोलने को नहीं है, तुम्हारे घर में बच्चे नहीं है, कैसे कोई बच्चे को मार सकता है? मतलब अच्छी खासी उसकी बेटियां हैं और सोचिए एक माँ को कितनी तकलीफ होती होगी, है ना, कितना बुरा लगता होगा। बहुत सारे लोग हैं वीडियोस बनाते हैं जो शायद सपना नहीं देख पाती होगी, लेकिन आज जब उसने अपने लैपटॉप में खोल के दिखाया उस चैनल की कुछ वीडियोस, और लोग क्यों करते हैं ये सब वीडियोस बनाना, ऑफ कोर्स व्यूज़ के लिए, ताकि कुछ मसाला मिलेगा लोगों को, लोग आएंगे भर भर के व्यूज़ देंगे और हमारी कमाई होगी। ये पैसा कहाँ लेके जाओगे, इस पैसे का क्या करोगे? बच्चियों को मार मार के ऐसे थंबनेल डाल रहे हो, फेक इन्फॉर्मेशन, झूठी इन्फॉर्मेशन। अरे भाई उसके लिए कुछ अगर बोलना है तो सच बोलो, उसकी वीडियोस के आधार पे कंटेंट बनाओ। हाँ, और मतलब सही में बहुत दुख हुआ जिस तरह की सपना के साथ जो चीज़ें कुछ चैनल्स कर रहे हैं। खैर सपना को एक्शन लेना चाहिए, और सपना ने बोला कि जब ये तुम्हारे तुम्हारे घर में भी परिवार है, ठीक है, तुम अपने परिवार वालों की फ़ोटो डालो, ठीक है। आज इनके ससुर से थोड़ी दूरियां ज़रूर आ गई हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप इस तरह की चीज़ें डालोगे, ससुर जी के ऊपर माला डालोगे तो क्या इनको अच्छा लगेगा? ऑफ कोर्स नहीं अच्छा लगेगा। इनके ससुर जी हैं और ना ही सास ससुर को अच्छा लग रहा होगा ये सब चीज़ें देख के। तो किसी को इतनी तकलीफ मत दो, वो वैसे ही इतनी तकलीफ में है, है ना। और सपना ने साफ साफ बोला मेरे लिए कर लो, मेरे को तो लगता है ना सपना के लिए करो ना उसके परिवार वालों के लिए करो, अगर रिएक्शन देना है तो टोटली वीडियो के आधार पे दो, जो चीज़ें हमें पता चल रही है, जो चीज़ें हमें दिखाई दे रही है। कुछ भी ऐसे हाइपोथेटिकल, कुछ भी झूठी चीज़ें सोशल मीडिया पे आके सिर्फ और सिर्फ कुछ डॉलर्स के लिए, मुझे नहीं लगता कि ये सब चीज़ें करनी चाहिए, ठीक है। और लास्ट में सपना की बेटी भी आई थी, आपने देखा था, तो उसने भी बोला था कि मम्मी को परेशान मत करो, है ना, मम्मी को दुख होता है, मम्मी को रोना आता है, तो इस तरह की चीज़ें नहीं करनी चाहिए। और आ, सपना को भी अब थोड़ा स्ट्रांगली, सपना स्ट्रांग हो गई है, हालांकि मुझे लगता है कि सपना ने चीज़ें बता दी, पहले उसको स्ट्राइक देनी चाहिए थी और I hope उसने स्ट्राइक भी दी उस चैनल को। जो भी चैनल है जो इस तरह की बच्चे को मार रहा है, कभी अंशु को मार रहा है, कभी इनके ससुर जी को मार रहा है, कभी बेटियों को मार रहा है, बच्चों तक को नहीं छोड़ रहे हैं, है ना। तो बहुत ही शर्म वाली चीज़ है ये। और मैं लोगों को अगर देखूँ, लोग भी यही कह रहे हैं कि आ, <clears throat> सच है जो बुरा करेगा उसका बुरा होगा। My wish and support for you Sapna. ईश्वर आपको और आपकी बेटियों को इन परिस्थितियों से निकलने की शक्ति दे। आप देखिए एक दिन मतलब हर दिन ही इसकी लाइफ में कोई मतलब आ, कोई ना कोई प्रॉब्लम आ रही है कभी कुछ कभी कुछ। एक थोड़ा सा भी उसको टाइम मिल रहा है कि अपने आप को संभालने के लिए है ना? थोड़ा सा भी उसको टाइम मिल रहा है कि थोड़ा सा देख ले कुछ कर ले। लोग सोशल मीडिया पे उसको किस तरीके से खून पी रहे हैं खून सही में मैं ये वर्ड यूज करूंगी। एक ने लिखा है कि सपना बेटा लोगों का काम यही है, आपको बिल्कुल चिंता मत करो। जब वो ऊपर वाले की लाठी पड़ती है ना तो आवाज़ नहीं आती, अपने काम पर ध्यान दो। राधे राधे बेटा, लोगों की टेंशन मत लो, चैन से जीने नहीं देंगे, तुम अपनी ज़िंदगी जियो। सही बात है, बहुत गिर गए हैं लोग, सिर्फ पैसा चाहिए और किसी इंसान को कितना बुरा लगे उसका कोई गम नहीं, भगवान से भी डर नहीं लगता। आप हिम्मत से रहिए, मैं इतना ही कहूँगी। लव you आरोही आरो। आप बिल्कुल सही बोल रहे हो दीदी, जिसने बुरा किया है उसके साथ भी बुरा होगा। हिम्मत रखो, हम सब आपके साथ हैं, बच्चियों का ध्यान रखो। देखिए बोलना आसान होता है, हर कोई उनको बोल रहा है, लेकिन जब उनके सामने ये सब चीज़ें आई होंगी या लोगों ने उनको बताया होगा, इंस्टाग्राम पे लिंक दिया होगा, जब अपने कलेजे के टुकड़ा एक माँ अपने बच्चे की इस तरह की तस्वीरें देखती है ना तो वो अंदर से टूट जाती है। उसकी डेफिनेटली मैंने पहले भी बोला और टचवुड नज़र ना लगे उसको लाइफ में ज़रूर खुशियाँ आएंगी जब उसकी बच्चियाँ बड़ी होंगी, है ना। लेकिन लोग उससे भी मतलब बच्चियों को मतलब इस चीज़ से भी चिढ़ रहे हैं, जल रहे हैं, इस तरह के थंबनेल डाल रहे हैं जिसमें बच्चियों के ऊपर हार ही डाल रहे हैं। तो ये तो भाई एक अलग ही लेवल के लोग हैं, ठीक है, जिनको बिल्कुल कोई शर्म नहीं है, जिनको कोई मतलब क्या ही बोलूँ। दीदी दुनिया सिर्फ सलाह देती है, खाने को नहीं देती है। अपनी ज़िंदगी है, अपने हिसाब से खुशी से जियो। सही में लोगों को ऊपर वाले से भी डर नहीं लगता है, जो दूसरों के लिए बोल रहे हैं कहीं अपने साथ ना हो जाए। छोड़ो सपना, ईश्वर सब देख रहा है, अच्छा करे ये प्रार्थना करते हैं। तो देखिए अच्छा कंटेंट डालिए, ठीक है, अगर आपको रिएक्शन बनाने हैं या जो भी चीज़ें बनानी है, लेकिन वो बिल्कुल वीडियो के आधार पे बनाइए, सच्ची चीज़ें दिखाइए। इस तरह से बोल के करके क्या आप सामाजिक लोग नहीं हो? क्या आपके घर में कोई बच्चा नहीं है? क्या फैमिली मेम्बर नहीं है? कैसे कोई कर सकता है इस तरह की हरकतें? वाकई ये दिल दुखाने वाली हरकतें। और जो लोग लिख भी देते हैं उनका हाथ भी नहीं कांपता इस तरह के थंबनेल बनाने में। छोटी सी उम्र में बहुत स्ट्रांग बन गई हो, अपनी बेटियों के लिए ऐसे ही स्ट्रांग रहना। एग्जैक्टली हर दिन एक नई परीक्षा, हर दिन एक नया संकट, और तरह तरह के लोग हमेशा हाथ मतलब मतलब उसको जीने नहीं देंगे। लोग अपने बन के आते तो ज़रूर हैं, लेकिन लास्ट में देख हम देख ही रहे हैं सिर्फ और सिर्फ अपना फ़ायदा, अपने व्यूज़, अपने चैनल, इसका फ़ायदा। लेकिन मुझे लगता है कि कहते हैं ना कि भगवान जो गंदे लोग जिन्होंने सपना को यूज़ किया है ना, उन लोगों से दूर कर रहा है। कहते हैं ना फिल्टर फिल्टर करना, अब सपना के लाइफ में जो लोग भी हैं, शायद वो ही लोग हैं जिन जो सपना को बहुत प्यार करते हैं, सपना का अच्छा देखना चाहते हैं, चाहे इनके परिवार वाले हो, मायके वाले हो, और ससुराल वाले भी जो गुड न्यूज़ की बात कर रहे थे, हो सकता है उन्हें भी देर सवेर रियलाइज़ हो जाए, है ना? और वो अपनी बहू को, अपनी पोतियों को जल्दी ही अपने घर ले जाए। देखिए, ये चीज़ मैं बार बार बोल रही हूँ क्योंकि मुझे भी एक उम्मीद है है ना? और सपना के लिए भी वो बहुत बड़ा दिन होगा, बाकी उसका अपना डिसीज़न होगा, वो जाना चाहती है कि नहीं जाना चाहती है, राइट? काफ़ी लोग कह रहे हैं कि रोना आ गया, आरोह की बात, आरोही की बात सुन के, बच्चा आप हमेशा खुश रहो। सही बात है, सपना बिना पति के दुनिया जीने नहीं देती है, छोटी उम्र सी आरो अपनी मम्मी का दर्द समझती है। तो यह सपना ने बोला है कि बिना पति के, है ना, जीना बहुत मुश्किल है, लोग जीने नहीं देते, दुनिया जीने नहीं देती है। और एक एक दिन किस तरह से सपना निकाल रही है, ऐसे कई सारे मैंने मतलब आप भी देखते होंगे ब्लॉगर्स हैं, चाहे वो वहाँ पे सुहाना शुक्ला हो, है ना, बहुत सारी ऐसी मैंने ब्लॉगर्स देखी हैं जो बिना पति के, जिनके पति एक्सपायर हो गए हैं, वो जी रही हैं। सुहाना के इतने व्यूज़ नहीं आते, बट स्टिल जिस तरह का कंटेंट लाती है वो सिंपल अपना जो रोज़ उसका रूटीन है, ठीक है, कोई भी कंट्रोवर्शियल कंटेंट नहीं, कोई भी क्लिकबेट नहीं, बहुत सिंपल से, मुझे तो नहीं लगता उसके इतने डॉलर भी हर महीने सौ डॉलर भी बनते होंगे, बट स्टिल वो बहुत अच्छे से। और कुछ लोग ऐसे भी हैं, निधि जैसे जो आप देख ही रहे हैं, वो कुछ भी कर रही हैं। अभी उसने फिलहाल सपना को अपना कंटेंट बनाया हुआ है, अभी लाइफ पे लाइफ कर रही हैं। खैर मैं तो यहाँ पे यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि ऐसे लोगों को देखना ही बंद कर दीजिए, ठीक है। और बिल्कुल सही कहा बहन, जो ऐसा कर रहे हैं उन्हें सेम टू you बोल दो बस, और कुछ नहीं। देखिए किसी को बोलना ना बोलना, क्योंकि लोग व्यूज़ के लिए कुछ भी करते हैं, उन्हें लगता है कि हमारा चेहरा नहीं, अपनी फ़ोटोज़ तो लगा नहीं सकते, लेकिन हाँ सपना, सपना की बेटियां, क्योंकि ये नोन फेस है, राइट, इन लोगों के फेस पे अरे अच्छी चीज़ दिखाओ ना अगर दिखानी है तो, इस तरह की चीज़ें तुम्हारे बच्चों के साथ, परिवार के साथ कोई करे तो तुम्हें कैसा लगेगा, है ना। तुम्हारा फेस तो है नहीं, पीछे से आते हो तुम लोग, लगाते हो और वीडियो बना लेते हो, ऊपर से डॉलर और कमा रहे हो। <clears throat> किसी का दर्द उनको दर्द नहीं लगता बेटा। Please don't be disturb because they want you to become upset. तुम ये अपनी औकात दिखा रहे हैं, तुम बहुत स्ट्रांग हो। Bless you dear, you will surely get success. बिल्कुल भी टेंशन आप मत लो। सपना दी की साइड से एक लाइक तो देखिए, मैं जितने भी वीडियोस बना रही हूँ और मैं हमेशा सपना के साथ हूँ, उसके साथ रहूँगी। और जब मुझे लगेगा कि हाँ, जो लोग कह रहे हैं ना कि सपना की आप पूजा कर रहे हो, तो भाई ऑफ कोर्स अगर कोई इंसान सही है तो मैं करूँगी पूजा, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम है आपको तो आप प्लीज़ वीडियो में मत आओ। और जहाँ पे मुझे लगेगा कि नहीं, ठीक है, सपना जब मुझे गलत दिखेगी, तब मैं उस पर बात करूँगी, ठीक है? क्योंकि यहाँ पे सोशल मीडिया पे जितने भी इन्फ्लुएंसर्स हैं, अगर आप सोशल मीडिया पे ला रहे हो अपनी वीडियोस और पब्लिक ओपिनियन भी ज़रूरी है, ठीक है? रिएक्शंस भी आएँगे अगर आप कुछ गलत चीज़ लेके आते हो, राइट? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और once again happy Diwali and please comment section में ज़रूर लिखिएगा आप लोग क्या सोचते हो ऐसे लोगों को जो लोग इस तरह से चैनल चला रहे हैं, ये पैसा क्या वाकई फलेगा इन लोगों को जो बच्चों के इस तरह के थंबनेल डाल रहे हैं, बच्चों के ऊपर हार चढ़ाते हुए कभी किसी को मार रहे हैं, कभी किसी को मार रहे हैं, शर्म भी नहीं आती। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।